नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर।
रियाँबड़ी उपखंड क्षेत्र के ग्राम सूरजगढ़ के लूणी नदी क्षेत्र स्थित आसपास वन क्षेत्र चारागाह पड़त गैर मुमकिन नदी नाला वन क्षेत्र जैसे सरकारी जमीनों पर अवैध बजरी खनन आचार संहिता लगने के बाद रात और दिन पहले से कई गुना तेजी से होने लगा है। पहले ट्रैक्टर भरे जा रहे थे, लेकिन वर्तमान में बड़े डंपर सीधे ही नदी से भरे जा रहे हैं। ग्राम पंचायत क्षेत्र के आसपास सरकारी जमीनों से प्रतिदिन सैकड़ों बड़े डंपर ट्रैक्टर अवैध बजरी खनन से भरकर परिवहन होकर अजमेर पुष्कर मेड़ता थावला डेगाना की ओर जाते हैं। कार्रवाई से बचने के लिए अवैध बजरी से भरे वाहन तेज गति से कस्बे के मुख्य बस स्टेशन सहित आबादी क्षेत्र से गुजरते हैं, जिसके कारण आमजन को दुर्घटना का भय बना रहता है और धूल मिट्टी से आमजन को परेशानी भुगतनी पड़ रही है। वन विभाग की ओर से ढाई दशक पूर्व मरुस्थल की रोकथाम और बंजर जमीन को उपयोगी बनाने के लिए लाखों रुपए खर्च करके करीब 100 हेक्टेयर जमीन पर वृक्षारोपण करवाया था, लेकिन आज प्रशासनिक अनदेखी के चलते एक के बाद एक हर रोज कई हरे वृक्ष अवैध बजरी खनन की भेंट चढ़ रहे हैं। बारिश के मौसम में वन महोत्सव के दौरान लूनी नदी क्षेत्र में लाखों रुपयों के कीमत के पेड़ लगाकर पर्यावरण को बचाने का प्रयास किया गया, मगर रात दिन चल रहे अवैध बजरी खनन से ये हरे भरे पेड़ पौधे कटकर जमींदोज हो रहे हैं। अवैध बजरी खनन से यहां सरकार को राजस्व का भारी नुकसान हो रहा, वहीं हरे भरे पेड़ों के कटने से पर्यावरण को भी भारी क्षति पहुंच रही है। ग्रामीणों की मांग है कि अवैध बजरी पर प्रशासन कार्रवाई कर लूणी नदी के खेतों स्वरूप को बचाया जाए।